नमस्कार, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम कुछ ऐसे हेल्थ इश्यूज और उसके सॉल्यूशंस के बारे में सीखने वाले हैं। जैसे कि कुछ हेल्थ प्रॉब्लम हम देखें यहाँ पे, तो सबसे पहला हेल्थ प्रॉब्लम है कि आपको पेट में अचानक से काफ़ी ज़्यादा जो है वो तेज़ दर्द होता है। दूसरा हम प्रॉब्लम देखें तो चुभन महसूस होती है, स्पेशली यहाँ पे जो आप देख रहे हैं तो ये साइड आपको ऐसा फील होता है कि कोई चीज़ आपको वहाँ पे चुभ रही है। फिर तीसरा सिम्टम हम देखें तो खांसने पर या फिर व्यायाम करने पर या फिर बाथरूम जाने पर आपको काफ़ी ज़्यादा जो है वो पेट के निचले हिस्से में दर्द होता है। तो ये जो सभी हेल्थ प्रॉब्लम्स है या फिर जो सिम्टम्स है वो इंडिकेट करते हैं कि हर्निया की बीमारी हो सकती है। तो सीखते हैं डिटेल में आज के लेक्चर में हर्निया के बारे में। तो सबसे पहले उसका बेसिक हम सीखेंगे और फिर उसके होने के रीज़न क्या है, सिम्टम्स क्या रहेंगे, डायग्नोसिस यानी कि निदान कैसे हो सकता है और ट्रीटमेंट के बारे में डिटेल में समझेंगे। तो सबसे पहले उसका बेसिक यहाँ पे हम क्लियर करते हैं। तो एक कॉमन प्रॉब्लम है, स्पेशली जो एनाटॉमिकली हम देखें तो जो हमारे पेट के निचले हिस्से में अलग अलग लोकेशंस पे इस तरह से अम्बिलिकल हर्निया या फिर lateral hernia, inguinal hernia, femoral hernia, incisional hernia या फिर एपिगैस्ट्रिक हर्निया जैसे अलग अलग हर्निया जो है वो हो सकते हैं। तो स्पेशली इसमें होता यह है कि जब वहाँ पे सूजन बढ़ने लगती है या फिर वहाँ पे कोई इन्फेक्शन जैसा होता है तो उसके कारण ये जो प्रॉब्लम है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो बढ़ने लगती है। तो स्पेशली जो ग्रोइन का एरिया है या फिर जो आपके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है वहाँ पे भी ये दिक्कत ला सकते हैं। तो कोजेज़ के बारे में हम समझे तो अगर आपका न्यूट्रिशन काफ़ी पुअर है, जो एक अच्छा डाइट होना चाहिए न्यूट्रिशन वाला वो आप नहीं ले रहे हैं तो भी आपको हर्निया का प्रॉब्लम हो सकता है। अगर आप स्मोकिंग करते हैं और वो भी बहुत ज़्यादा एक्सेसिव स्मोकिंग करते हैं तो उसके कारण ये प्रॉब्लम हो सकती है। कफिंग रहती है आपको काफ़ी ज़्यादा। फिर स्ट्रेनिंग टू यूरिनेट, मतलब कि यूरिनेशन जो है वो अच्छे से नहीं हो रही है, आप काफ़ी ज़्यादा ओवरवेट है या फिर आपका वेट बढ़ रहा है, आप ओबेसिटी की ओर जा रहे हैं और एब्डोमिनल फ्लूइड जो है वो आपके पेट में काफ़ी ज़्यादा जमा है तो भी ये दिक्कत आपको हो सकती है। तो वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको ऐसे ही अलग अलग बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है और उनके उपचार के बारे में, निदान के बारे में सीखना अच्छा लगता है तो जो हमारी बुक है डिसीज एंड ट्रीटमेंट वो आप परचेस कर सकते हैं। अब उसका थर्ड एडिशन भी अवेलेबल है, 2024 का जो लेटेस्ट वर्जन है वो आप ऑर्डर कर सकते हैं। ऑर्डर करने के लिए यहाँ दिए गए नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं।
तो आगे आते हैं टॉपिक पे, तो कुछ और कॉजेज़ उसके समझे। तो अगर आप काफ़ी ज़्यादा हैवी वेट जो है वो लिफ्ट कर लेते हैं, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा वजन आप कैरी करते हैं तो भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। दूसरा रीज़न देखें तो काफ़ी ज़्यादा डायलिसिस हुए हैं आपके शरीर में, कॉन्स्टिपेशन लंबे समय तक रहता है तो भी हर्निया हो सकता है। अगर आप सिस्टिक फाइब्रोसिस के पेशेंट हैं तो आगे जाके हर्निया हो सकती है, और प्रोस्टेट अगर एनलार्ज हुआ है तो भी ये हर्निया की दिक्कत आपको हो सकती है। तो सिम्टम्स हम देखें तो एक्टिव साइट पेन, मतलब कि जहाँ पे हर्निया में सूजन बढ़ गई है इस तरह से, वहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा जो है वो पेन हो सकता है। और दूसरा हम सिम्टम देखें तो वहाँ पे आपको प्रेशर जैसा फील होता है। फिर जो स्पेशली स्क्रोटम होते हैं पुरुषों के अंदर, वहाँ पे भी उनको टगिंग जैसा या फिर पेन जैसा कुछ चीज़ वहाँ पे चुभ रही है ऐसा आपको फील होता है। शार्प पेन होता है बहुत ज़्यादा, कई बार बर्निंग सेंसेशंस भी होते हैं, डिस्कम्फर्ट फील होता है। कुछ लोगों को नोजिया वॉमिटिंग जैसा भी फील होता है और दर्द जो है वो आप सहन नहीं कर पाते हैं। डायग्नोसिस हम देखिए तो कैसे निदान हो सकता है, because इस तरह के जो कुछ पेन है वो किडनी स्टोन में भी होते हैं, अपेंडिक्स में भी होते हैं, तो एक्चुअली हर्निया है या कोई और है प्रॉब्लम वो कैसे पता लगेगा? तो सबसे पहले ज़रूरी है कि उसका डायग्नोसिस। तो एब्डोमिनल अल्ट्रासाउंड किया जाता है और अल्ट्रासाउंड से कंफर्म लोकेशन पता चल जाती है कि कहाँ पे सूजन हुई है और किस टाइप का हर्निया आपको हुआ है। दूसरा, पेशेंट काउंसलिंग की जा सकती है, मतलब कि पेशेंट को चेक किया जाता है, उससे बातचीत की जाती है, फिर उसके सिम्टम्स पूछे जाते हैं और सिम्टम बेस्ड भी एक डायग्नोसिस हो सकती है कि जिसको हम स्पेशली कहते हैं कि एक पेशेंट काउंसलिंग के दौरान हमें आइडिया आता है। नेक्स्ट हम देखें तो एब्डोमिनल एमआरआई स्कैन की जाती है। उसी तरह से सीटी स्कैन भी किया जाता है कि जिससे रीज़न पता चलता है पेन का और ये सब सिम्टम्स का, कि जिससे फाइनल डायग्नोसिस हो जाएगा कि आपको कौन से टाइप का हर्निया है। एंडोस्कोपी भी की जा सकती है, एक्सरे किया जा सकता है डाइजेस्टिव ट्रैक का, मतलब हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शन हैं उसको डायग्नोस करने के। अब बात करते हैं ट्रीटमेंट के। तो ट्रीटमेंट के अंदर मेडिसिन से पहले हम देखेंगे कि जो पेन है वहाँ पे जो आइसिंग थेरेपी की जो हम बात करते हैं कि जो बर्फ़ भरी हुई जो थैली होती है उसके थ्रू यहाँ पे पेन जो है वो कम किया जा सकता है, सूजन कम की जा सकती है, कि जिससे जो पेशेंट है उसको काफ़ी ज़्यादा जो है वो राहत मिलती है। फिर यहाँ पे हम दूसरा ऑप्शन देखें हर्निया के अंदर, तो वो है हर्निया के ड्रॉप्स। तो हर्निया के जो ड्रॉप्स होते हैं, एलन जो होम्योपैथिक कंपनी है वो बनाती है।
तो ये जो है वो पेशेंट यूज़ कर सकते हैं कि होम्योपैथिक ड्रॉप्स जो लेने होते हैं कि जिससे भी हर्निया में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होता है। फिर दूसरा ऑप्शन यहाँ पे बन जाता है हर्बल मेडिसिन्स के अंदर। तो यहाँ पे जो एक प्रोडक्ट है जिसका नाम है वृद्धिवादिका वटी जो है को, जो स्पेशली हर्निया के लिए काफ़ी यूज़फुल साबित होती है। बैद्यनाथ करके जो हर्बल आयुर्वेदिक कंपनी है वो उसको मैन्युफैक्चर करते हैं। तो एबनॉर्मल जो सेल ग्रोथ होता है हर्निया के अंदर कि जिससे वह उसकी साइज़ बढ़ती है, प्रेशर बढ़ता है और पेन वगैरह बढ़ने लगते हैं, तो वो इससे कम होते हैं। और उसका हम डोज की बात करें तो 1 या 2 टैबलेट आपको दिन में 2 बार लेने होते हैं पानी के साथ, और ये इम्प्रूव करता है डाइजेशन और जो एब्जॉर्प्शन होता है न्यूट्रिशंस का वो बढ़ाने में ये मेडिसिन हेल्प करती है। फिर सर्जरी का ऑप्शन बनता है। तो सर्जरी के बाद या फिर सर्जरी के पहले भी कई बार ऐसा होता है कि आपको वहाँ पे इन्फेक्शन जैसा हो रहा है या फिर किसी पेशेंट को पस फॉर्मेशन जैसा हो रहा है, तो वहाँ पे सेप्टिक ना हो जाए, बैक्टीरियल ग्रोथ ना हो, उसके लिए ज़रूरी है एंटीबायोटिक का ऑप्शन। तो एंटीबायोटिक में हमारे पास ऑप्शंस बन जाते हैं एम्पीसिलिन जैसे एंटीबायोटिक का, या फिर उसके ऊपर भी हायर आप सेफालोस्पोरिन में जा सकते हैं। स्पेशली जो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक होते हैं जैसे कि एम्पीसिलिन है, जेंटामाइसिन है, वो पेशेंट्स को जो है वो प्रिस्क्राइब किए जा सकते हैं। तो यहाँ पे जेंटामाइसिन का जो ऑप्शन है वो स्पेशली आईवी ड्रॉप्स के थ्रू रहता है और आईवी ड्रिप के थ्रू इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन या फिर आईवी ड्रिप से उसको लगाया जाता है और स्पेशली सिंगल डोज दिया जाता है इंट्रावेनसली कि जिससे इन्फेक्शन जो है वो ना फैले। फिर हर्निया के दौरान एसिडिटी ना हो इसलिए H2 blockers दवाई जैसे कि फेमोटिडिन का एक ऑप्शन रहता है, रेनिटिडिन का रहता है। अगर ये सूट नहीं करते पेशेंट्स को तो उसका दूसरा ऑप्शन है प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स के अंदर पेंटोप्राजोल है, रेबिप्राजोल वगैरह के जो ऑप्शन बन जाते हैं कि जो ओमिप्राजोल, पेंटोप्राजोल, रेबिप्राजोल, उसके DSR tablet भी ले सकते हैं जिसके साथ डोमपेरिडोन होते हैं, और सस्टेन रिलीज टैबलेट जो रह जाती है कि जो स्पेशली खाने से पहले जो है वो लेनी होती है पेशेंट को, कि जिससे क्या होता है कि काफ़ी ज़्यादा एसिड प्रोड्यूस नहीं होता और पेशेंट को जो है वो राहत मिलती है। तो अगर ऐसे ही आपको बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है, उनके उपचार के बारे में सीखना अच्छा लगता है, तो PHARMAROCKS की चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो यहाँ पे क्लिक करके आप हमारा ये वीडियो भी देख सकते हैं। So good luck and all the best.